दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके BSc first year second semester botany का यूनिट सेकेंड यानी कि Pteridophytes से जुड़े हुए मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ को सॉल्व करेंगे। तो पेपर में मैंने ऐसे MCQ को इंक्लूड किया हुआ है जो कि प्रीवियस ईयर आपके एग्ज़ाम में आए हैं और आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं और चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है vascular tissue are present in, यानी कि जो संवहन ऊतक है वो पाए जाते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि संवहन टिश्यू में आते क्या हैं। तो संवहन टिश्यू में आते हैं जाइलम और फ्लोएम। तो जाइलम और फ्लोएम मिलकर बनाते हैं संवहन ऊतक, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं वस्कुलर टिश्यू। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि जो वस्कुलर टिश्यू है किन में पाए जाते हैं। तो वस्कुलर टिश्यू आपके Pteridophytes में पाए जाते हैं, जिम्नोस्पर्म में भी पाए जाते हैं और एंजियोस्पर्म में भी पाए जाते हैं। तो हमारा जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है। यहाँ पर आपको बता दें कि जो अदर ऑप्शन है जैसे ऑप्शन बी, तो ब्रायोफाइट्स में आपको संवहन ऊतक देखने को नहीं मिलेगा। ऑप्शन सी में देखें एल्गी और ब्रायोफाइट्स में नहीं मिलेगा, Pteridophytes में मिलेगा। ऑप्शन डी देखें तो फंजाई और एल्गी और ब्रायोफाइट्स, इन तीनों में ही वस्कुलर बंडल देखने को नहीं मिलता। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला question, the main plant body in Pteridophytes is, यानी कि जो Pteridophytes है उनमें मुख्य पौधा कैसा होता है। तो देखिए जब हम एल्गी से चलते हैं, यानी कि एल्गी से चलते हैं तो फिर उसके बाद आता है ब्रायोफाइट्स। तो ब्रायोफाइट्स की जो प्लांट बॉडी होती है वो हैप्लॉयड होती है, यानी कि गैमेटोफिटिक होती है। यानी कि हम कह सकते हैं कि ब्रायोफाइट्स का जो मेन पौधा होता है वो गैमेटोफिटिक होता है। ब्रायोफाइट्स के बाद आता है Pteridophytes. क्या आता है? Pteridophytes. तो Pteridophytes में जो मेन प्लांट बॉडी होता है, यानी कि जो मुख्य पौधा होता है वो डिप्लॉयड होता है, यानी कि कह सकते हैं स्पोरोफिटिक होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा हुआ है the main plant body of pteridophyte is, तो Pteridophytes का जो मुख्य पौधा होगा वो कैसा होगा? स्पोरोफिटिक, यानी कि बीजाणुभिद होगा। तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है the morphological nature of rhizophore in Selaginella is, यानी कि सेलेजिनेला में जो राइजोफोर आता है उसका लक्षण क्या है। पहला ऑप्शन है कि वो स्टेम है, दूसरा ऑप्शन कि वो रूट है, तीसरा ऑप्शन है नाइदर स्टेम नॉर रूट, ना तो वो स्टेम है ना ही रूट है। और जो लास्ट ऑप्शन है वो कह रहा है बोथ स्टेम एंड रूट, यानी कि ये स्टेम भी है और रूट भी है। तो आपको बता दें कि सेलेजिनेला में जो राइजोफोर पाया जाता है उसको अलग-अलग वैज्ञानिकों ने अपने अनुसार, किसी ने उसे स्टेम की भांति बताया है, किसी ने उसे रूट की भांति बताया है। तो हर वैज्ञानिकों का अपना अलग-अलग मत है, ठीक है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो सेलेजिनेला में पाया जाने वाला राइजोफोर है वो स्टेम भी है और रूट भी है। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है, बोथ स्टेम एंड रूट। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है the plants of Rhynia grow in area where vapours of following were present. तो क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि राइनिया के पौधे उन क्षेत्रों में विकसित होते हैं जहाँ पर निम्नलिखित के वाष्प उपस्थित होते हैं। तो आपको बताना है कि किसके वाष्प उपस्थित होते हैं जहाँ पर राइनिया पाया जाता है। तो ये पाया जाता है सल्फर वाले क्षेत्र में। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला question, in which of the following sori enclosing micro and mega sporangia are found, यानी कि निम्नलिखित में से किसमें लघु बीजाणुधानियाँ एवं गुरु बीजाणुधानियाँ सोराई के अंदर पाई जाती हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये पाया जाता है स्पोरोकार्प में। तो आप सभी ने मार्सिलिया पढ़ा होगा, तो मार्सिलिया में आपने देखा होगा कि कुछ इस तरह से संरचना दिखाई देती है जिसे हम बोलते हैं स्पोरोकार्प। और इस स्पोरोकार्प के अंदर आपको माइक्रो स्पोरेंजिया और मेगा स्पोरेंजिया ये दोनों ही देखने को मिलता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है Selaginella is characterised by the presence of, यानी कि सेलेजिनेला में किन लक्षणों की उपस्थिति होती है। तो सेलेजिनेला में आप देखेंगे तो ये हेट्रोस्पोरी होता है, इसमें राइजोफोर पाए जाते हैं, साथ ही साथ लिग्यूल होता है पत्तियों पर, और इनमें ट्रेबिकुलेटेड इंडोडर्मिस पाया जाता है। तो इस हिसाब से देखें तो हमारा जो राइट ऑप्शन बनता है ऑप्शन बी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है the smallest aquatic fern often use as a biofertiliser is, यानी कि आपको बताना है कि ऐसा कौन सा सबसे छोटा फर्न है या Pteridophytes है जिसका उपयोग हम बायो फर्टिलाइज़र यानी कि जैव खाद के रूप में करते हैं। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है एजोला पिनेटा। ठीक है, एजोला सबसे छोटा एक तरह से Pteridophytes भी है और ये एक बायो फर्टिलाइज़र है, ये प्राय धान के खेतों में पाया जाता है। तो एजोला के अंदर आपको blue green algae symbiotic form में देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है which of the following is not a bryophyte, निम्नलिखित में से कौन सा ब्रायोफाइटा नहीं है। तो चारों ऑप्शन में देखें तो जो टेरिस है यह एक Pteridophytes है, ये ब्रायोफाइट नहीं है। तो आपसे पूछा गया है कि कौन सा ब्रायोफाइट नहीं है, तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है टेरिस। अगला क्वेश्चन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन है hygroscopic spoon shaped elaters are found on the spore of, यानी कि आपको बताना है कि चम्मच के आकार का आर्द्रताग्राही इलेटस कौन से बीजाणुओं पर पाया जाता है, मतलब किसके बीजाणुओं पर पाया जाता है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है इक्विसिटम, दूसरा है लाइकोपोडियम, तीसरा है टेरिस और लास्ट ऑप्शन है साइकस। तो आपको बता दें कि इक्विसिटम में आपको स्पून शेप्ड हाइग्रोस्कोपिक स्पोर देखने को मिलता है, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है amphiphloic siphonostele is found in, यानी कि एम्फीफ्लोइक टाइप का जो सिफनोस्टील है वो इनमें से किन में पाया जाता है। आपके ऑप्शन जो है, पहला ऑप्शन है मार्सिलिया, दूसरा है लाइकोपोडियम, तीसरा है सेलेजिनेला और लास्ट है साइलोटम। तो एम्फीफ्लोइक सिफनोस्टील पाया जाता है मार्सिलिया में, तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए।
अगला क्वेश्चन है हेट्रोस्पोरी इज कैरेक्टरिस्टिक ऑफ, यानी कि विषम बीजाणुकता विशेष लक्षण है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आपको बताना है कि इनमें जो कौन सा ऐसा Pteridophytes है जिसमें कि हेट्रोस्पोर पाया जाता है, यानी कि माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है सेलेजनेला। सेलेजनेला में आपको माइक्रो और मेगा दोनों तरह के स्पोर देखने को मिलेंगे, जो कि मेगा स्पोरेंजियम के अंदर और माइक्रो स्पोरेंजियम के अंदर पाए जाते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है द एक्वाटिक फर्न इज, यानी कि कौन सा ऐसा फर्न है या फिर कह सकते हैं कौन सा ऐसा Pteridophytes है जो जलीय है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है एजोला। एजोला एक एक्वाटिक फर्न है और एजोला स्मॉलेस्ट फर्न भी है और इसी के साथ साथ ये बायो फर्टिलाइज़र भी है। तो बहुत सारे क्वेश्चन आपके एजोला से बनते हैं, आप उनको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है in Selaginella the male gametes are, यानी कि सेलेजनेला में नर युग्मक कैसे होते हैं। तो यहाँ पर पूछा हुआ है कि जो सेलेजनेला में मेल गैमेट पाया जाता है और उस पर जो फ्लैजला होती है वो कैसी होती है, मतलब कि उसमें फ्लैजला नहीं पाया जाता, यानी कि ए फ्लैजलेट होता है, या फिर एक फ्लैजला पाई जाती है मतलब कि मोनोफ्लैजलेट होता है, या फिर बाईफ्लैजलेट होता है, या फिर मल्टीफ्लैजलेट होता है। तो इन चारों ऑप्शन में आपको राइट ऑप्शन बताना है। तो सेलेजनेला का जो मेल गैमेट होता है वो होता है बाईफ्लैजलेट, यानी कि इसमें दो फ्लैजला पाई जाती है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। तो दोस्तों इसी क्वेश्चन के साथ Pteridophytes से जुड़ा हुआ MCQ समाप्त होता है। तो आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।